दोस्तों, आप चाहे किसी भी फसल की खेती करें, अच्छे प्रोडक्शन के लिए, अच्छी पैदावार के लिए आपको उस फसल के बीज के बारे में सही जानकारी होनी आपको ज़रूरी है। इस वीडियो में मैं आपको वही जानकारी देने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरेश सिहाग और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Khet kisan jhunjhunu. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको गोभी की चार कंपनियों के बारे में जानकारी देने वाला हूं, चार टॉप कंपनियों के बारे में, और साथ ही बताने वाला हूं कि इस बरसात के सीज़न में आप उन कंपनियों की कौन सी वैरायटीज़ को अभी काम में ले सकते हैं। दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको जो वैरायटीज़ बताने जा रहा हूँ वो सारी अगेती किस्में हैं और बारिश और टेम्परेचर के प्रति अनुकूल किस्में हैं। उन्हीं किस्मों का अभी आपको चुनाव करना चाहिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं गोभी की चार टॉप उन वैरायटियों के बारे में जिनकी हम अभी नर्सरी डालने वाले हैं। और दोस्तों, मैं खुद भी गोभी की खेती करता हूं, इसलिए मैं खुद भी उन्हीं वैरायटीज़ को काम में लेने वाला हूं। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे सिजेंटा की सी एफ एल पंद्रह बाईस के बारे में। इस फसल की अवधि है पचास से साठ दिन की, यानी रुपाई के पचास से साठ दिन बाद में ये तैयार हो जाती है। और दोस्तों, इस बीज की जो गहराई है, आप बीज डालते समय, नर्सरी का बीज डालते समय इसकी आप जो गहराई है एक सेंटीमीटर से कम रखें। फूल का वज़न होगा इसका 500 ग्राम से लेकर साढ़े आठ सौ ग्राम तक इसका वज़न होगा और जो फूल का रंग होगा वो एकदम वाइट होगा। आगे बात करते हैं दो नंबर पे seminis की छत्तीस तीस के बारे में। दोस्तों, छत्तीस तीस भी आपकी पचपन से साठ दिन में तैयार हो जाती है और आपकी अगर एक तरह से आप देखभाल नहीं कर रहे हैं तो सब थोड़ा समय ले सकती है। आपके फर्टिगेशन पे भी डिपेंड करता है थोड़ा कि आप कितना क्या फर्टिगेशन डालते हैं, उस हिसाब से भी थोड़ा इसमें पाँच दस दिन का गैप आगे पीछे हो सकता है। बाकी जो इसका सही समय है पचपन से साठ दिन का ही समय है इसका भी। और इसका भी जो फूल का रंग है वो एकदम वाइट है और फूल का जो वज़न होगा वो भी 500 ग्राम से लेकर 800 ग्राम तक ही इसका वज़न होगा। दोस्तों, तीसरे नंबर पे बात करते हैं यूपीएल की सुपर सिगरा। टॉप कंपनी है, अच्छी कंपनी है। दोस्तों, इसके फूल का वज़न 500 ग्राम से लेकर साढ़े आठ सौ ग्राम तक होगा और इसके बीज की गहराई भी आपको एक सेंटीमीटर से कम ही रखनी है और फूल का जो रंग है वो एकदम सफ़ेद आपको इसमें मिल जाएगा। और दोस्तों, आखिरी हमारी टॉप वैरायटी है वो है सकाटा की वाइट ट्रेजर। इसको भी आप काम में ले सकते हैं। इसका वज़न भी आधी किलो से 800 ग्राम तक आपको मिल जाएगा और इसका फूल का रंग भी आपको वाइट ही मिलेगा और ये भी एक हाइब्रिड किस्म है, अच्छी किस्म है। तो दोस्तों, अगर आप गोभी की खेती करते हैं तो इन चारों वैरायटी को आप काम में ले सकते हैं। चारों अच्छी वैरायटियां हैं, बारिश और गर्मी के प्रति अनुकूल हैं, अच्छा आपको इसमें रिजल्ट मिलेगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लें। धन्यवाद।